जय हो श्री राम भगवान की। रामायण का पाठ। कर्पूर गौरम करुणावतारम संसार सारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवामी सहितं नमामि। जय हो श्री राम भगवान की। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवहु दशरथ जर बिहारी। फिर शतरूपा को हाथ जोड़े देख प्रभु बोले, हे देवी, जो तेरी इच्छा हो सो तू भी वर मांग। शतरूपा बोली, हे नाथ, जो वर चतुर राजा ने मांगा है वही वर मुझको प्रिय लगा है, परंतु यह हमारी ढिठाई ही है। हे प्रभु, यद्यपि यह बात भी भक्तों के हित आपको अच्छी लगती है। तुम ब्रह्मादिक के पिता, जगत के स्वामी, सबके अंतर्यामी पर ब्रह्म हो। असमझित मन संशय होई, जय सिया राम। कहा जो प्रभु प्रमाण पुनि सोई, जय सिया राम। जे निज भगत नाथ अब अहि, जय सिया राम। सो सुख पावही जो गति लही, जय सिया राम। यह समझकर मन में संशय होता है, किंतु आपने जो कुछ कहा है सत्य ही है। हे नाथ, मैं तो यह मांगती हूँ, आपके भक्त जो सुख पाते हैं और परलोक में जिस गति को पाते हैं, सोई सुख सोई गति सोई भक्ति सोई निज चरण स्नेहु, सो विवेक सोई रहनी प्रभु, हम ही कृपा करि देहु। सियावर राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय सिया राम, करो कल्याण जय जय राम। वही सुख, वही गति, वही भक्ति, वही निज चरणों में स्नेह और वही ज्ञान, वही स्नेह कृपा करके हमको दीजिए। सुनि मृदु गूढ़ रुचिर वर रचना, जय सिया राम। कृपा सिंधु बोले मृदु वचना, जय सिया राम। जो कुछ रुचि तुम्हारे मन माही, जय सिया राम। मैं सो दीन कुछ संशय नाही, जय सिया राम। ऐसी कोमल, ऐसी गूढ़ और कोमल सुंदर वचनों की रचना सुन कृपा सागर मृदु वचन से कहने लगे कि जो इच्छा तुम्हारे मन में है वह मैंने तुमको सब दी, इसमें संदेह की बात नहीं है।
मातु विवेक अलौकिक तोरे जय सिया राम, कबहु न मिटहि अनुग्रह मोरे जय सिया राम। बंदी चरण मनु कहो बहोरी जय सिया राम, और एक विनती प्रभु मोरी जय सिया राम। हे माता, यह तुम्हारा अलौकिक ज्ञान मेरे अनुग्रह से कभी न मिटेगा। फिर मनु ने चरणों की वंदना कर कहा कि हे प्रभु, मेरी एक और विनय है। सुत विषयक तव पदरति हो जय सिया राम, मोहि वर वरु मूढ़ कही किनको जय सिया राम। मणि बिन फणि जिमि जल बिन मीना जय सिया राम, मम जीवन तिमि तुम ही अधीना जय सिया राम। कि आपके चरण कमलों में पुत्र किसी प्रीति होवे, चाहे कोई मुझे मूढ़ ही कहे। जैसे मणिहीन सर्प और जलहीन मछली की दशा होती है, मेरा जीवन भी आपके अधीन रहे। असवर मांगी चरण गही रहे जय सिया राम, एवमस्तु करुणानिधि कहे जय सिया राम। अब तुम मम अनुशासन पा मानी जय सिया राम, बसु जाई सुरपति रजधानी जय सिया राम। ऐसा वर मांग चरणों को पकड़े रहा, तब करुणा निधान ने कहा, ऐसा ही होगा, अब तुम मेरी आज्ञा मान इंद्रपुरी में जाकर बसो। तह करी भोग विशाल, तात गए कछुकाल पुनि। होई हहु अवध भुआल, तब मैं हो तुम्हार सुत। सियावर राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय सिया राम, करो कल्याण जय जय राम। वहाँ बहुत से भोग विलास करने के बाद कुछ समय बीतने पर अवधपुरी के राजा हो गए और हे तात, तब मैं तुम्हारा पुत्र होऊंगा। इच्छा मैं नरवेश समारे जय सिया राम, होई हूँ प्रगट निकेत तुम्हारे जय सिया राम। अंशन सहित देह धरिता ता जय सिया राम, करी हूँ चरित भगत सुखदाता जय सिया राम। इच्छा मैं सुंदर मनुष्य देह धारण कर मैं तुम्हारे घर जन्म लूंगा और हे तात, अपने अंशों सहित देह धारण कर भक्तों को सुख देने वाले अनेक चित्र चरित्र करूंगा। जय सुनी सादर नर बड़ भागी जय सिया राम, भव तरि ही ममता मद त्यागी जय सिया राम। आदि शक्ति जही जग उपजाया जय सिया राम, सो अवतरी ही मोहि यह माया जय सिया राम। जिन चरित्रों को बड़भागी सादर सुन ममता मोह छोड़ संसार से पार हो जाएंगे, यह आदि शक्ति जिसने इस सब संसार को उत्पन्न किया है, यह मेरी माया भी अवतार लेगी। पूर्व में अभिलाष तुम्हारा, जय सिया राम। सत्य सत्य प्रण सत्य हमारा, जय सिया राम। पुनि पुनि अस कही कृपा निधाना, जय सिया राम। अंतर्धान भय भगवाना, जय सिया राम। दंपति उर्धरि भगत कृपाला, जय सिया राम। तेहि आश्रमनि बसे कछुकाला, जय सिया राम। समय पाई तनु तजी अनयासा, जय सिया राम। जाई कीन अमरावती वासा, जय सिया राम। मैं तुम्हारी अभिलाषा पूर्ण करूँगा, यह हमारा सत्य प्रण है। बार बार ऐसा कह कृपा निधान भगवान अंतर्ध्यान हो गए। राजा रानी दोनों भगवान की भक्ति को हृदय में धारण कर कुछ दिन तक उसी आश्रम में रहे और फिर समय पाए बिना क्लेश देह त्याग इंद्रपुरी में जा बसे। यह इतिहास पुनीत अति ओमहि कहे वृषकेतु, रामा ओमहि कहे वृषकेतु। भरद्वाज सुनो अपर मुनि, राम जन्म कर हेतु। सियावर राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय सिया राम, करो कल्याण जय जय राम। हे भरद्वाज मुनि, यह अत्यंत पवित्र इतिहास शिवजी ने पार्वती को सुनाया था। अब राम जन्म का और भी हेतु सुनो। मास परायण पांचवा विश्राम। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवहु दशरथ अजर बिहारी। जय हो श्री राम भगवान की। कर्पूर गौरम करुणावतारम संसार सारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवामि सहितं नमामि। जय हो शिव शंकर भगवान की। शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभांगं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिभिर्ध्यानगम्यं वंदे विष्णु भवभयहरं सर्वलोकैकनाथं। यं ब्रह्मा वरुणेन्द्ररुद्रमरुतः स्तुवन्ति दिव्यैस्त्वैर्वेदैः साङ्गपदैः कर्मोपनिषदैर्गायन्ति यं सामगाः। ध्यानावस्थितगतेन मनसा पश्यन्ति यं योगिनो। यस्यान्तं न विदुः सुरासुरगणा देवाय तस्मै नमः। यं ब्रह्मा वरुणेन्द्ररुद्रमरुतः स्तुवन्ति दिव्यैस्त्वैर्वेदैः साङ्गपदैः कर्मोपनिषदैर्गायन्ति यं सामगाः। ध्यानावस्थितगतेन मनसा पश्यन्ति यं योगिनो। यस्यान्तं न विदुः सुरासुरगणा देवाय तस्मै नमः। जय हो श्री राम भगवान की, जय हो विष्णु भगवान की। जो भी भक्तजन इस श्री राम कथा का श्रवण कर रहे हैं, मेरी आपसे हाथ जोड़कर प्रार्थना है कि आप सभी इसका लाभ उठाएं। आपके घर में यदि कोई बीमार हो, लाचार हो, चल फिर ना सकता हो, आप उन्हें भी रामायण का पाठ सुनाएं ताकि वो परेशानियों से मुक्ति पाएं। जगत के कल्याण के लिए, विश्व के कल्याण के लिए मैंने रामायण का पाठ सुनाया है। मैं आशा करती हूँ आप सभी इसका लाभ उठाएंगे। <clears throat> कोरोना महामारी बहुत फैली हुई है, इसलिए आप इससे बचने के लिए मास्क ज़रूर लगाएं और दो गज की दूरी बनाए रखें। हाथों को साबुन से बार बार धोएं और सुबह उठकर गर्म पानी पिएं। साधारण गर्म पानी उबाल कर उसको ठंडा करके कोसा कोसा पिएं और प्राणायाम करें ताकि आपकी सेहत ठीक रहे। और अपनी इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए एक मुट्ठी बादाम, काजू, अखरोट ज़रूर खाएं ताकि आप अंदर से स्ट्रोंग बने रहें और पॉजिटिविटी रखें, नेगेटिविटी बिल्कुल ना आने दें। आप हार नहीं सकते। आप पहले भी बीमारियों को जीते हैं, अब भी इस कोरोना महामारी से हमारा देश उबर जाएगा। और अगर आप अपने घर के आंगन में तुलसी का पेड़, तुलसी का पौधा और आयुर्वेदिक जो पौधे हैं जैसे हल्दी है और एलोवेरा है, ऐसे पौधे लगाएं और मनी प्लांट है, इससे आपको भरपूर ऑक्सीजन मिलेगी। आप इनके पास बैठकर गहरे गहरे लंबे लंबे सांस लें ताकि आपको ऑक्सीजन की कमी ना हो। मैं आशा करती हूँ आप लाभ उठाएंगे। जय श्री राम भगवान की जय हो प्रभु।